बैसाम नमस्ते मेरा नाम सुर्योंशी नियानेशुर मैं वेलकम सीड्स के तरफ स्याया हूँ हम आये पपिता के खेते में और आप नंदुर्बार डिस्टिक में आपका महम परिचे जान रहे हैं और आपने कोन साव रटी लगाया इसके बारे में थोड़ा हमें जान कर देज आपका नाम बताए एक है और अपना गाव का नाम उमरद मालय से अभिए लगा आप जरह में विश्टार से कि आपने कौन सावडे लगा है यह यह विल्कम चहःचालीस है और इसका सेटिंग एकदम बढ़िया आए दुसरी वेराथी से सेटिंग बढ़िया है ड्रह नहीं है अब बिलकुल भी और वायरस का प्रामान बहुत कम परहर नहीं कि बरावर जाते हैं इसका ऐसा नहीं है पूरा पत्ते का जो कॉलेटी वह भी एकदम मेंटेने जादा है फ़ल की साइध अच्छी है सेटिंग अच्छी है बिच में गैप किदर ही नहीं है यह प्लस पॉइंट यह राइटी का अभी आप हैना में तीन चार पीर्ड वेलकम के दिखाना हैं और आपके खेती में दूसरी वह रड़ लगा यह वह भी दिखाना के अपने वेलकम के वेलकम के विलकम वेलकम के आपने कितना एकर लगा यह साल टोटल नव एकर वेलकम सीट्स का 46 नंबर आपने नव एकर लगा यह अब यह तीसरा प्लांट का शुटिंग किया है तो इस तरप के भी दो तिन अपन देखते हैं हां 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 इसमें दो फल दिखाएदे रहे हैं पकड़ी तो कम से कम साथ पीट हो गाँ आठ फीट के उपर हाइड भी जादा है फल कम हाँ और यह भी दोखो इसमें कितने फल होंगे यह होंगे आपके एक दो तीन चार पाँ छे साथ आठ नव दस ग्यारा बारा तेरा के फल के अश्पास बड़े बड़े अगर देखने है हाँ है किसमें दो फल है इसमें दो फल अभी कुल मिला के आप उन्हें तीन पेड देखे और विल्कम के भी तीन पेड देखे तो दोनों में कितना डिफरंद होगा फल के बराबर यह दि करेंगे तो तीन पेड मिला के कुछ 12-13 फल हाँ यह एक पेड पे 15-16-13-12 ऐसे फल ह इसका प्लस पॉइंट यहीं मालूम पढ़ जाता है आज बाट इसका फल देखो इसका फल देखो यह सुरिय और यह जैदरत आमने सामने है और यह जो लगाया दूसरी कंपनी का यह कितना एकड लगाया आपने यह टोटल 21 एकर है यह किस एकर है अपना विलकम नुएकर हां कुल मिला के तीस एकड का प्लॉट है अगले साल क्या लगता है आपको की कौन सी वराटी जादा रहेगी आपके इरिया में अगले साल विलकम क्यों तो अभी आजू-बाजू वाले भी जो है ना वह सब आके देखके जाते कौन सी विलकुल नहीं है उनको भी जादा यह नौलेज की वाई यह कुन सी वराइटी है थोड़ा क्लियर फरक दिख्या जाता है इस पे गैप जादा है इसमें गैप बिलकुल नहीं है पत्ती क्वालिटी जादा अच्छी वायरस का प्रमान कम है तो उनका हिसाब से आज भाजू